ये एतिहासिक तस्वीर है एक भारतिय टीचर के विश्य गुरू बनने की इस चहरे की खुशी के पीछे अभिलाशा जलकती है जिसके लिए कितनी महनत की गई है वो खिल खिलाती मुस्कान बताती है कभी फेस्बुक तो कभी वट्सैप आप भारत के विश्य गुरू बनने की बात अकसर देखते होंगे सोशल मीडिया पर ये कहानी खूब चाही रहती है आम जन्मानस में भी ऐसी बातें चर्चा का केंद्र बनती है लेकिन भारत का एक गुरू वाकई विश्य गुरू बन जाये तो महराष्टर के सोलापुर के एक टीचर ने ये कारनामा कर दिखाया है सोलापुर जिला परशद स्कूल के एक प्राइमरी सिक्षक रणजीत सिंग डिसले कू ग्लोबल टीचर सम्मान मिला है और उनको इनाम में 7 करोड रुपए मिले हैं ये भारत के लिए पहली बार है जब किसी टीचर को ये पुरसकार मिला है भारत का सिक्षक दुनिया के लिए मिसाल बन गया है युनेसको और लंदन के वार की फाउंडेशन के इस ग्लोबल टीचर पुरसकार की घोशना लंदन में एक्टर स्टीफन फ्राइ ने की से आया आखिर रडजीत सिंग का काम भी तो बेहद सरानिय है रडजीत ने लड़कियों की सिक्षा में प्रोचसाहन और देश में क्यू आर यानी क्विक रेस्पॉंस कोड को सिलेबस के लिए इस्टेमाल करने का काम किया रडजीत सिंग ने ये काम सोलापूर में आने वाले परी तेवाडी जिला परिशद स्कूल में पढ़ाते हुए किया मुझे बहुत बहुत खुशी है ये सम्मान मुझे मेरे क्लासरूम में जो मेने क्यू आर पोड़क टेक्सबूक तयार किये हैं उसके लिए ये सम्मान मुझे प्राफ हुआ है और लॉकडाउन में इसका काफी भाइदा बच्चों को हुआ है तो कि वह मॉबाइल प्विदावा भी अपनी जो शिक्षा है वो जारी रख सके हैं पैर्ट्स को ऐसा लगने लगा है कि येस गर्ल्स एजुकेशन दस्मापर तो ब्रक्यों का हम शिक्षित करें तो वह समाज और अपने परिवार का भला कर सकती हैं लंदन स्थित वोर की फाउंडेशन ने आज से 6 साल पहले 2014 में युनेसको के साथ मिलकर इस पुरस्कार की शुरुआत की थी दुनिया भर में सिक्षा के शेत्र में सर्व श्रेष्ट और असाधारण करने वाले सिक्षक को ये सम्मान दिया जाता है लास्ट राउंड में दुनिया भर से 10 प्रतिभागी पहुँचे और फिर भारत के ररजी सिंग डिसले ने इतिहास रच दिया लेकिन आखरी राउंड में बचे 9 प्रतिभागी टीचर्स के साथ डिसले ने अपनी जीत की राशी 50 फीस दीब बाटने का एलान कर दिया यानि 7 करोड के इनाम में से 3.5 करोड जिसले दूसरे देशों के लिए दे देंगे और बाकी 3.5 करोड इनाम के रूप में लेंगे डिसले का कहना है किससे बाकी 9 देशों के बच्चों की पड़ाई में साहता होगी ग्लोबल टीचर रणजीत सेंग को महाराश्टर के राज्यपाल भगत सेंग कोश्यारी ने भी बधाई दी है वाकई रणजीत सेंग के विश्युगुरू बनने पर हम सभी भारतवासियों को गर्भ होना चाहिए